हम जितेंद्र जी से आरंभ करते हैं आज। हाँ जितेंद्र जी बताइए क्वेश्चन आपका।
प्रणाम गुरुदेव।
प्रणाम प्रणाम।
सर एक जैसे D-9 Chart में आपने बताया सर कि ग्रह यदि उसी राशि में रहता है तो वर्गोत्तम वर्गोत्तम वर्गोत्तमी हो जाता है। तो यदि कोई राशि मान लीजिए, कोई ग्रह मान लीजिए अपने मित्र की राशि में है, लेकिन D9 में वो अपनी डेबिलेटेड साइन में चला गया, लेकिन वो भावोत्तमी रहा, मतलब उसी भाव में रहा, तो सर और ग्रह शुभ है तो क्या इंपैक्ट पड़ेगा उसके रिजल्ट में सर?
पहली बात तो ऐसे में ये देखना जरूरी हो जाता है कि जब ग्रह नवमांश कुंडली में नीच राशि में चला जाता है और भावोत्तम भी हो जाए तो ये भाव कौन सा है, ये भाव छठा है, आठवां है, बारहवां है या तीसरा भाव है, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर वो तीन, छह, आठ, बारह में से है तो भावोत्तम होने का भी विशेष लाभ प्राप्त नहीं होता है। आ, और अगर वो केंद्र या त्रिकोण के अंदर होकर के भावोत्तम हो जाता है तो कुछ बेनिफिट्स उस प्लेनेट के हमें जरूर जीवन में मिलते हैं, पर वो बेनिफिट्स बड़े स्ट्रगल के बाद ही प्राप्त होते हैं, आसानी से नहीं प्राप्त होते।
ऐसी ऐसी परिस्थिति में सर उनका कोई उपाय करने से कुछ रिजल्ट अच्छा मिल सकता है?
देखो, अगर कोई ग्रह नवमांश में नीच राशि में चला जाए तो ये उस चीज को दिखाता है कि ग्रह में ताकत कम है, शक्ति कम है। और वो ग्रह भी देखना चाहिए क्या उस ग्रह का संबंध हमारे अपने कार्य से है या वो डेली रूटीन लाइफ में हम उससे कितना रिलेट करते हैं, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। खामखाई किसी को ताकत देने की कोई आवश्यकता नहीं होती। जैसे कि कोई व्यक्ति टीचर बन गया, अब उसे पता नहीं, उसको बन गया बस एजुकेशन के हिसाब से वो टीचिंग जॉब करने लगा, स्कूल में लग गया और उसको देख रहा है कि उसकी बढ़ोतरी नहीं हो रही है। पर उसने देखा कि जब ज्योतिषी के पास गया, दिखाया, तो उन्होंने कहा तुम्हारा गुरु तो कमजोर है, आप सही ट्रैक पे नहीं हो, क्योंकि एजुकेशन डिपार्टमेंट में जुपिटर का ठीक होना बहुत जरूरी है।
अब उसका काम आ गया, या तो वो काम बदले। अब कई बार परिस्थिति ऐसी होती है कि काम नहीं बदल सकता। <coughs> सपोज करो वो सरकारी नौकरी में चला गया, तो उसके लिए तो और भी धर्म संकट हो जाएगा कि मैं कैसे चेंज करूं, वो तो एक बड़ा लालच होता है, तो नहीं चेंज करेगा ना। तो ऐसे में उसको पीला पुखराज पहनाना मजबूरी हो जाएगी कि अगर उसको थोड़ा बहुत रिजल्ट चाहिए तो ग्रह की ताकत को बढ़ाना जरूरी है। प्लस पुखराज के साथ साथ जिन जिन उपायों से गुरु ग्रह की ताकत बढ़ती है वो सभी उसको रिकमेंड करने चाहिए। जो ग्रह नवमांशा में नीच का हो जाता है, केवल एक उपाय से काम नहीं चलेगा, ये हमें समझना पड़ेगा। उसका जितना बल बढ़ाने के लिए ज्यादा से ज्यादा काम कर सकते हो तो उतना करना चाहिए। या अगर किसी का विवाह का ग्रह ही ऐसा है, वो नीच का हो गया और विवाह ही नहीं होकर के दे रहा है, तो हमें उसका बलाबल बढ़ाना पड़ेगा, उसके लिए उपाय करने पड़ेंगे। ये हमारी मजबूरी है, क्योंकि आप एक उपाय पे भरोसा पूरी तरह से नहीं कर सकते।
जी सर।
क्योंकि अगर हम रतन की जब बात करते हैं तो रत्नों के साथ समस्या है असली नकली की, और असली नकली से भी बड़ी समस्या है कि सिंथेटिक मार्केट में इतने ज्यादा गड़बड़ियां आ रही हैं रत्नों के साथ। तो जैसे हम लोग परचेज करते रहते हैं और बड़ी मात्रा में करते हैं, तो बहुत सालों से हमारे संबंध हैं व्यापारियों से बड़े-बड़े, और जब वो बताते हैं कि गुरुजी इसके अंदर ये चीज़ है, इसके अंदर ये चीज़ है, तो समझ में आता है कि कितना मार्केट में मामला बड़ा गड़बड़ है। और कोई भी अच्छे से अच्छा ज्योतिषी भी, वैसे तो 90% ज्योतिषियों को रत्नों की समझ ही नहीं, ये भी एक बड़ी विडंबना है हमारे ज्योतिषियों के लिए, उनको इतनी समझ ही डेवलप नहीं होती। और कुछ रतन विक्रेता इस नॉलेज ना होने का भरपूर फायदा उठाते हैं और उनको गलत रतन दिमाग में डाल देते हैं और उनको अपना फायदा दिखा करके भाग जाते हैं कि देखो ये रतन सस्ते में ले लो और महंगे में बिकेगा, और देखो कि पुखराज तो मार्केट में अस्सी हजार रुपये का है और आपको मैं ये पुखराज दे रहा हूँ, इसको आप पच्चीस तीस हजार रुपये में बेच लो। ज्योतिषी कहता है अरे यार ये तो बड़ा अच्छा हो गया, बीस तीस हजार रुपये में भी मुझे बचत हो रही है और मैं तो अपना क्लाइंट भी उससे ले लूंगा वापस कि अरे कहाँ जाते हो, हमसे ले लो, पच्चीस तीस हजार रुपये में पुखराज मिल जाएगा। वो उस चीज में कामयाब तो हो जाता है, पर जब सामने वाले क्लाइंट को पता चलता है वो चीज तो ठीक है ही नहीं, तो उससे उस ज्योतिषी को अपयश मिलता है और वो आगे नहीं बढ़ पाता। इसलिए मैं ये भी मान के चलो आ, कि बहुत सारे लोग इंटेलिजेंट भी बहुत लोग हैं, तो इसलिए जो ज्योतिषी बताएगा उसके उससे तो वो खरीदेंगे नहीं।
कि यार ये पता नहीं क्या करेगा, तो दूसरी जगह पे जाते हैं।
जी
तो नकली खरीदने के चांसेस उनके बहुत ज्यादा होते हैं।
बढ़ जाता।
ये मैंने अपनी प्रैक्टिस में देखा है कि जैसे किसी को बता दिया और अब वो कहता है जी आपके यहाँ से ले लें क्या, हम कहते हैं लेना चाहो ले लो। मैं किसी को अपने यहाँ से जल्दी सी बोलता नहीं हूँ कि हमारे यहाँ से ले लो। ये आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने कंसल्टेशन ली होगी, मैं जल्दी से बोलता नहीं हूँ, परंतु अगर कोई पूछता भी है तो मैं सिर्फ बता देता हूँ हाँ हम रखते हैं, और इससे ज्यादा मैं ये नहीं कहता कि हमारे यहाँ से।
हाँ सर, देखा।
पर जब वो बाहर से जाकर के लेकर के आते हैं तो मैं बड़ा हैरान होता हूँ। मैं कहता हूँ फोटो खींच के भेजो, फिर मैं कहता हूँ अरे किसी अच्छे जाकर के ज्वेलर से या जोहरी से दिखाओ एक बार ये पत्थर, आपको समझ में आएगा ये तो आपने सिंथेटिक ले लिया। और फिर वो फोन करके कहते हैं कि हाँ जी ये तो सिंथेटिक ही है, अब क्या करें, हमें तो बीस हजार रुपये में मिल गया था। अरे मैंने कहा हमें होलसेल में बीस हजार रुपये में पुखराज नहीं दे रहा कोई, कूड़ा नहीं दे रहा उसका, कबाड़ा नहीं दे रहा उसका, बीस हजार रुपये में तो तुम्हें कहाँ से मिल जाएगा। पर चलो वो एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है। मेरा समझाने का उद्देश्य यह था कि केवल रतन पर भी आपको पूरा भरोसा नहीं करना कि अब तो पीला पुखराज पहना दिया काम हो गया, ऐसा नहीं सोचना। तो आज की मजबूरी है उसको रतन धारण कराने के अलावा तीन चार रेमेडीज जरूर घरेलू ऐसी बताएं जिससे उनको लाभ प्राप्त। साथ में मंत्र जरूर बताएं। मंत्र जो है जब तक देरी करते करते, पर जब वो अपना असर दिखाना शुरू करते हैं तो कमाल के दिखाते हैं। ये बात मैं अपने अनुभव की बता रहा हूं, जो जीवन में हमने जो भी मंत्र जाप किया है, जैसा भी किया है, ये उसके चमत्कार हमने लाइफ में देखे। इसलिए उसे जरूर मंत्र चांटिंग के बारे में बताओ, चाहे वो खुद करे। और अगर पाप ग्रहों के ग्रह है, पाप ग्रह है, जैसे मंगल का जाप है, राहु का जाप है, शनि का जाप है, केतु का जाप, उनको स्वयं ना करे, कोई प्रयास करे कि ना करे। और स्वयं मंत्र जाप करने में एक परेशानी होती है जो मैं समझता हूं। वो परेशानी क्या होती है? पहली बात तो उन्हें विधि का ज्ञान नहीं होता, गलतियां बहुत होती हैं। या ज्योतिषी कहे कि सौम्य मंत्र का जाप करो, ओम नमः शिवाय, हरे कृष्णा, हरे राम, कुछ भी ऐसे सौम्य मंत्र जिनका साइड इफेक्ट ना हो। गायत्री मंत्र जाप, महामृत्युंजय मंत्र जाप, ये बड़े सौम्य और बढ़िया मंत्र हैं, अच्छे मंत्र हैं। या ग्रहों में वैदिक मंत्र, पर वैदिक मंत्र के साथ दिक्कत एक ही है कि थोड़े टफ है, पढ़ा नहीं जाता उनसे, बट उनका साइड इफेक्ट नहीं होता। वैदिक मंत्रों का साइड इफेक्ट नहीं है, तो उन्हें वो जरूर बताएं। अगर वो कर सके तो बहुत ही उत्तम है, नहीं कर सके तो किसी अच्छे विद्वान ब्राह्मणों से वो जप आप करवा सकते हो, पर उन्हें मंत्र के बारे में भी जरूर गाइड करना चाहिए। साथ में जो हमारी लाल किताब की छोटी-छोटी रेमेडीज होती हैं, ये भी बहुत फ्रूटफुल रिजल्ट्स दे देती हैं। आसान होती हैं, घरेलू होती हैं, but it will take time, ये टाइम लेती। पर उन्हें बता दें भाई ये तीन साल करना पड़ेगा, एक साल करना पड़ेगा, क्योंकि ज्योतिषी के पास जाने पर या सोचने पर व्यक्ति की एक्सपेक्टेशन जो होती है रेमेडीज को लेके बहुत बहुत हाई होती है। जैसे किसी लड़के का या लड़की की शादी नहीं हो रही तो माँ बाप ये चाहेंगे कि बस महीने डेढ़ महीने में कोई चमत्कार हो जाए और काम हो जाए, बस वो कोई ऐसी रेमेडीज बता दे। अब कभी-कभी ऐसा हो भी जाता है अगर दशाएं उसकी फेवरेबल है। अब मान लो शादी की ही दशा चल रही है, कोई प्रत्यंतर मिल गया ज्योतिषी को और उसने कोई छोटी मोटी रेमेडीज भी बताई तो महीने डेढ़ महीने में भी हो जाएगा। एस्ट्रोलॉजर के लिए समस्या वहीं पर आती है जब सामने वाले व्यक्ति की दशाएं फेवरेबल ना हो, वहां पर रेमेडीज भी टाइम लेती हैं। यह एस्ट्रोलॉजर को समझना होगा, नहीं तो कोई प्रॉमिस कर बैठेगा और फंस जाएगा, क्योंकि वो सामने वाला कहेगा आपने तो कहा था दो महीने में हो जाएगा, तीन महीने में हो जाएगा। और कई बार व्यक्ति आउट ऑफ पॉजिटिविटी में भी फंस जाता है एस्ट्रोलॉजर। मेरे साथ तो बहुत होता है। मेरी एक तकिया कलाम है, कोई दिक्कत नहीं है, तो ये गलत बात है, ये दिक्कत तो है ना। मैं हर बार लास्ट में कह देता हूँ कोई दिक्कत नहीं, अरे दिक्कत तो है उसके पास भाई, ये थोड़ी होता है दिक्कत नहीं है, है? या मैं बहुत लंबे बात नहीं करता। लंबी बात का मतलब होता है कि मैं अगले दस साल में क्या नेगेटिव होगा इसको प्रेडिक्ट नहीं करता हूँ। समझ में भी आ रहा होता तो नहीं बोलता हूँ। भाई दस साल की टेंशन में क्यों डालूं उस व्यक्ति को मैं। मुझे ये सब, मुझे ये फिलोसफी समझ में नहीं आती है। लोग कई बार क्वेश्चन पूछते हैं कि किसी ज्योतिषी ने बताया मेरे दस साल के बाद बहुत बुरा समय आएगा, मेरी हेल्थ खराब हो जाएगी, मेरी एज के ऊपर भी जो है वो असर हो सकता है। भाई एज का निकालना कैसे, मैं, मुझे वो फिलोसफी समझ में नहीं आती है। तो डराने के लिए तो फिर ज्योतिषी मेरा मानना ये विद्या डराने के लिए नहीं होनी चाहिए, ये मेरी अपनी पर्सनल ओपिनियन है।
जी सर। नहीं सर, बिल्कुल सही।
आपको इन्फॉर्म करना है, आपको उनके नेगेटिव कर्मिक योगों से इन्फॉर्म करें, उसका बारे में विवरण बताएं, उसका सॉल्यूशन बताएं, पॉजिटिव चीजें हैं वो जरूर बताएं, जरूर डिस्कस करें। इससे एक आदमी को आत्मबल प्राप्त होता है। अरे अच्छा चलो तीन साल की समस्या है, तीन साल बाद तो मैं अच्छा करूंगा। ये बहुत बड़ी होप होती है, और होप जो होती है इंसान को ताकत देती है, और वही ताकत के भरोसे इंसान आगे बढ़ता है। हमेशा ज्योतिषी को ना कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए कि एक व्यक्ति का कोई ग्रह खराब है, इसका मतलब क्या है, और एक व्यक्ति जिसका ग्रह अच्छा है उसका मायना क्या है। जो ग्रह खराब है इसका मतलब वो ग्रह अपनी ताकत उस व्यक्ति को नहीं दे रहा है, यानी कि वो एनर्जी नहीं दे रहा है, वो ग्रह ने अपनी ऊर्जाएं नहीं दी है। मान लो किसी व्यक्ति का शुक्र खराब है, इसका मतलब शुक्र की ऊर्जा उसके पास नहीं है या बहुत कम मात्रा में है। तो ज्योतिषी ने क्या करना, उसकी ऊर्जा बढ़ाना। सारा खेल ऊर्जा का है। आप वो ऊर्जा कैसे बढ़ाता है, उसके पास वो टूल्स होने चाहिए। और वो डायमंड रिकमेंड करता है, इत्र रिकमेंड करता है, लक्ष्मी जी के मंदिर में जाकर के वो करता है। आप अक्सर देखना लक्ष्मी नारायण मंदिर जितने भी है ना, उनमें सफाई बहुत गजब की होती है, जो भी अच्छे होते हैं।
हाँ सर, बहुत अच्छा।
बाकी मंदिरों में आपको कूड़ा कबाड़ा मिल जाएगा, ढेर मिल जाएगा, कहीं चुन्नी लटक रही है, कहीं नारियल फंसा हुआ, कहीं तिलक लगा दिया, कहीं किसी ने दिया जला दिया, कहीं कुछ कर दिया, कहीं अगरबत्ती फूक दी, कहीं नया सनातन धर्म के मानने वाले बहुत है, पर अकल तो नहीं है ना इस प्रकार की कि धूप दीप का मतलब क्या है। एक लेडीज जो है गणेश जी के अगरबत्ती लगा रही है उसकी सूंड में, अरे भाई सूंड में क्यों लगा रही? बोले नहीं खुशबू वहां भी तो जानी चाहिए। ये भगवान खुशबू वहां जानी चाहिए का क्या मतलब है, नाक बड़ी है तो बेचारे को वो थोड़ी करोगे आप, हैं। तो मैंने रोका उसको लिटरली, ये मेरी आ, मैं आपको ओरिजिनल बात बता रहा हूँ, हंसने वाली बात नहीं, लिटरली। तो मुझे लगा यार लोगों में कितनी नासमझी है। एक मूर्त है पत्थर की, आप उसको अगरबत्ती उसमें घुसेड़ रहे हो उसकी नाक के अंदर, और ये इमेजिन कर रहे हो कि वो चीज वहीं जा रही है। नहीं, हमें यही बस अंधविश्वास है।
आप अगरबत्ती जला रहे हो, कहाँ जला रहे हो, क्या कर रहे हो? वो पूरा मंदिर को धुआं धुआं कर देती है, हर साल मंदिर में पेंट कराना पड़ता है। वो अगरबत्ती कहाँ जा रही, कहाँ खुशबू करिए, पर मंदिर में जाके ऐसी खुशबू करे जो मंदिर को नुकसान ना पहुंचाए, किसी के स्वास्थ्य को नुकसान ना पहुंचाए। आज की अगरबत्तियों का क्या क्वालिटी है, मैं क्या कहूँ, हैं, लोग नाराज हो जाएंगे जो अगरबत्ती बेचने वाले लोग हैं, और वही बताते हैं कि क्या क्वालिटी है। अगर आप भी जान जाएंगे अपने घर में भी ना लगाएंगे जल्दी से। और हम मंदिरों में जाकर के इतनी धुआं धुआं कर रहे हैं, वो धुआं हेल्थ के लिए भी अच्छा नहीं है, मंदिर के लिए भी अच्छा नहीं है। तो हम जाने अनजाने में हमसे पाप कर्म। लाल किताब ने इसको स्वजाति ऋण बोला है कि स्वयं का दोष, खुद की ऐसी गलतियां हो रही है जो हमें पता नहीं है, जिनको हम अननोइंगली कर रहे हैं। नोइंगली तो कोई गलती करता नहीं है, अननोइंगली हम कर रहे हैं, वो पंचम भाव से आती है। और पंचम भाव कॉमन सेंस का भाव है, इसका मतलब कहीं ना कहीं कॉमन सेंस की कमी है। समझ रहे बात को? एक मैं पटियाला में हमारे एक स्टूडेंट है राधिका, वो भी पटियाला से हैं। तो वहां पे माँ काली के मंदिर में मैंने देखा कि एक व्यक्ति शराब की बोतल माँ के मुंह के पास लगाने लगा। ये मुझे मैं, मुझे बड़ी हार्दिक पीड़ा हुई। तो कोई देवी देवता क्या शराब पीने के लिए? अगर हम तंत्र शास्त्र में पढ़ेंगे जा करके, मैं कहता हूं तंत्र का ही अध्ययन कर लो ढंग से। अगर तुम तांत्रिक तो बनना चाहते हो, पर तंत्र की पुस्तकें तो खोल लो कभी, किसी तंत्र के अच्छे गुरु से तो मिलो। पर ये तंत्र के अच्छे गुरु को क्या समझते हैं? जो शमशान में बैठा हुआ होगा, जो कहीं नदी के किनारे बैठा हुआ सुल्फा लगा रहा होगा, जो कहीं जो है जंगल में मिल जाएगा, कोई मानसिक विक्षिप्त आदमी को पकड़ के बैठ जाएंगे, जो खुद नशे में इतना है कि जिसको खुद का होश नहीं है, वो आपको क्या होश में लेके आएगा। और आप उसे गुरु मान बैठते हैं क्योंकि उसने आडंबर पूरा रच रखा है। वो शरीर का विज्ञापन कर रहे हैं, आप क्यों नहीं समझ रहे? उनको डेली सिर्फ खाने का खाने का वो चाहिए और शाम को एक बोतल दारू की चाहिए, इससे अलावा उनका कोई लाइफ का टारगेट ही नहीं है। आप उन्हें समझ रहे हो ये तो हमारी कुंडलिनी चक्कर को, मूलाधार चक्कर को स्थित कर देंगे जा करके आज्ञा चक्कर के ऊपर। आप कैसे, ये कॉमन सेंस का विषय है। उनके पास क्या रखा है? कुछ नहीं रखा उनके पास। जब आप तंत्र में पढ़ेंगे तो हर देवता की उपासना तंत्र रूप में भी होती है और वैदिक स्वरूप में भी होती है। और जो तंत्र स्वरूप है वो ऐसा नहीं है कि आपको शीर्षासन करना है, आपको अपने शरीर को कष्ट नहीं देना है। तंत्र का मतलब है सिस्टम।
कोई भी पूजा, कोई भी साधना जो भी आप नियम से, कठोर नियम से करते हो, वो ही पूजा तंत्र पूजा हो जाती है। Can you imagine? वो ही पूजा तंत्र पूजा हो जाती। उसके मंत्र की ताकत बढ़ा दो बस। अगर आप भगवान गणेश, जिसे हम हर घर में रखते हैं, जिस देवता को, क्योंकि गणपति जी हमारे लिए अग्र पूज्य देवता है, सब मानते हैं वैदिक, भगवान गणपति जी की भी साधना तंत्र स्वरूप से भी आप कर सकते हैं। अब आपने नियम बना लिया, भाई मैं 11 दिन तक गणपति जी की आराधना करूं, और 11 दिन में मेरा टाइम भी फिक्स कर लिया कि सुबह 7 बजे से 9 बजे तक करूंगा, और उनको ये भोग लगाऊंगा डेली, जो भी उनको प्रिय हो। आपने भोग निश्चित कर लिया, आपने दिशा निश्चित कर लिया, आपने माला निश्चित कर लिया, आपने आसन निश्चित कर लिया, और आपने मंत्र जो है, जो हम कहते हैं गम गणपते नमः, अब जो है आपने उसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ा दी, तांत्रिक बीज मंत्र उसमें डाल दी, गंग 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 गणपते नमः। अब नमः हटा दो, नमः क्या है? वो नपुंसक होता है, कुछ शांति है उसमें। नमः नमस्कार है, उसमें ताकत नहीं है, उसमें बल नहीं है, वो शांति के लिए है, बलाबल के लिए नहीं। तंत्र स्वरूप की पूजा यानी अपना बल बढ़ा रहे हैं। और इस तरीके से आप उस मंत्र का निर्माण अगर कर दोगे, अगर मंत्र एंग रिंग क्लिंग चामुंडाय विच्चे, अगर आपने नमः लगा दिया और तंत्र में पूजा कर रहे हो, नमः हटा दो, एंग रिंग क्लिंग चामुंडाय विच्चे, एंग रिंग क्लिंग चामुंडाय विच्चे, ओम मत लगाओ। अगर आपने घर में आराम से पूजा कर रहे हो, ओम एंग क्रिंग क्लिंग चामुंडाय विच्चे नमः, ये अपने वैदिक हो गया, मतलब ये अपना सौम्य हो गया। मंत्र के स्वरूप को अगर आप ताकतवर बना देते हो, शक्तिशाली बना देते हो और नियम नहीं तोड़ते, आप तारा बल देख करके, ग्रह बल देख करके, मुहूर्त निकाल करके जब मंत्र साधना में प्रवृत्त होते हो, जिसमें दिन निश्चित हो, समय निश्चित हो, हर चीज जब निश्चित होती है, वही पूजा आपकी तंत्र पूजा बन जाती है। और हम बावले हो रहे हैं कि भाई काला टीका लपेट लो, काले कपड़े पहन लो, काला टोपी लगा लो। अरे भाई ये सब बावले हैं, ये तुमको बेवकूफ बनाने चाह रहे हैं। तंत्र का मतलब क्या है? सिस्टम। कोई भी चीज सिस्टमेटिक वे से कर रहे हैं आप। और तंत्र का उद्देश्य है शिव और पार्वती का मिलन, शिव और पार्वती का मिलन। और शिव और पार्वती, वो शिव पार्वती जो हमारे अंदर ही विराजमान है, उनका मिलन, और वो ही सहस्त्रासार्पिक कहा गया है। सिंपल है।
अपने शरीर को इतना ऊर्जावान बना लो, या अपने शरीर को इतना ऊर्जावान बनाना कि हमारे जीवन के प्रश्न ही समाप्त हो जाएं, हम एक आत्मिक शांति की ओर बढ़ जाएं, और जो हमारा उद्देश्य है मोक्ष का, उसकी तरफ मार्ग पे चलते रहें। तो मोक्ष तो तंत्र के माध्यम से भी होता है, वैदिक मंत्रों के माध्यम से भी होता है, सिंपल जीवन में सही आचरण रखने से भी मोक्ष मिल जाता है। अपने नियमों को ठीक करो, बस नियम नहीं टूटना। जिसमें नियम नहीं टूटता वही तंत्र है। कबीर कौन थे? कबीर भी तांत्रिक ही थे, और कौन थे? क्योंकि उन्होंने अपना नियम नहीं तोड़ा। अब बेशक वो नियम सारे उल्टे थे समाज के हिसाब से, सोसाइटी के हिसाब से, पर उन्होंने स्वयं कभी भी नहीं तोड़ा। नहीं तोड़ा तो हो गए ना तंत्र, इसलिए तो इतने शक्तिशाली हुए। आप सोचो बनारस का वो समय जब केवल और केवल ब्राह्मणों की पूजा वहां पर, और वो भी वेद मंत्र जहां पर गूंजते हों और किसी का स्थान ही ना हो, जहां विद्वान एक से बढ़कर के एक विद्वान, और विद्वानता मानी जाती थी किसने कितने बड़े बड़े ग्रंथ पढ़ रखे हैं, किसने कितने बार वेद पढ़े हैं और कितनी बार रिपीट करके वेद पढ़े हैं। जहां पर केवल प्रतियोगिता इस तरह से होती जाती थी, ज्ञान इस प्रकार से आंका जाता था, वहां पर एक अनपढ़ व्यक्ति, एक अनपढ़ व्यक्ति और केवल केवल गुरु मंत्र के माध्यम से, केवल गुरु मंत्र के माध्यम से इतना ज्ञान अर्जित कर लेता है अनपढ़ होते हुए भी कि उन सब के बीच में एक धूर तारे की तरह चमकता है, जिसमें ये कहने की हिम्मत होती है कि मैं बनारस छोड़ करके मगहर में जा रहा हूं क्योंकि मुझे स्थान की वजह से मोक्ष नहीं चाहिए। इतनी हिम्मत, इतनी ताकत, इसका मतलब उस व्यक्ति की क्लैरिटी देखो। अगर ऐसी क्लैरिटी आपको किसी भी प्रकार की पूजा, साधना, उपासना करके आती है, वो भी एक तंत्र है। तंत्र कहता है कि जो विधि ने नहीं रचा वो तुम रच सकते हो, अर्थात जो तुम्हारे भाग्य में नहीं लिखा वो भाग्य में तुम बना सकते हो। बस तंत्र यही तो कहता है। वैदिक कहता है नहीं भाई, थोड़ा तो भुगतना पड़ेगा, थोड़ा मैं ठीक कर देता हूँ। बस फर्क ये है, थोड़ा भुगत लो, थोड़ा मैं ठीक कर देता हूँ। तंत्र कहता है भुगतने भुगतने की जरूरत नहीं है, मैं सारा ही सेट कर देता हूँ। पर वो अपनी नियम और शर्तें भी तो लगाएगा ना। हाँ, आजकल चुनाव चल रहे हैं, जो राजनेता आपको फोकट में बांट रहा है वो उतना ही ज्यादा डबल ट्रिपल दस गुना बीस गुना लूटेगा आपको। ना, ये फ्री बीज जो होती हैं, ये कोई भी पार्टी थी, ये अच्छी नहीं होती, ये हमारे लिए भी अच्छी नहीं है, कि हमारे बच्चों के लिए अच्छी नहीं है। नकारे और निकम्मे बनाने की कोई जरूरत नहीं है, पर क्या करें, कर रहे हैं लोग। तो आपको समझ होनी चाहिए, एक ज्योतिषी को समाज की और शास्त्र की दोनों तरह की नॉलेज अच्छी सी होनी चाहिए। इसलिए जब भी आप नवमांशा में किसी ग्रह को कमजोर देखें, कमजोर पाएं, तो उन्हें जरूर कहें। और कोई कहता है कि साहब ऐसा है, मेरा तो उपाय होना ही चाहिए, तंत्र का मार्ग सुझाएं। और तंत्र कोई बुरी चीज नहीं है, ये चीज समझ लो। तांत्रिक बनना बहुत बड़ा महान कार्य हो सकता है, पर अगर तंत्र को समझो तो, है ना। और लोग बोलते हैं भाई कुंडलिनी चक्र को समझ लो। अरे कुंडलिनी चक्र भी एक भाव जगत है। आपका मना स्थिति किस चक्र के ऊपर विराजमान है और वो चक्र है क्या, उसका अगर ज्ञान अर्जित करते हो तो आपको उस चक्कर में घुसने की कहीं जरूरत नहीं है। कोई चक्कर ऊपर नीचे नहीं हो रहा है, ये सिर्फ एक बताया समझाने के लिए है। और उसके लिए एक्सरसाइज, योग, प्राणायाम, हर चीज हेल्पफुल है। हर एक की अपनी टेक्निक है। मंत्र जब भी बड़ा हेल्पफुल है। और अगर ये सब नहीं करना चाहते, गुरु का आशीर्वाद ही हेल्पफुल है। अगर आप केवल और केवल गुरु का ध्यान करके गुरु मंत्र का जप करते तो भी आपकी कुंडलिनी जागरण समझो। अगर आप ये भी नहीं करते, केवल गायत्री मंत्र सही ढंग से करते हैं, सही ढंग से गायत्री मंत्र जप कर लो, गायत्री मंत्र आपके सातों कुंडलिनी चक्र को में स्पंदन पैदा करता है, उनको जागृत कर देता है और महाविद्याएं देता है, महाविद्याओं का ज्ञान कराता है, आपको जीवन मरण की स्थिति का ज्ञान कराता है। और ग्रह गुरह तो छोड़ो, वो तो अपने आप ठीक हो जाता है। गायत्री मंत्र के साधक के सामने कोई भूत प्रेत नहीं आ सकता, कोई किया कराया असर नहीं करता। इतना जबरदस्त मंत्र है, इसलिए मंत्र राज कहा गया है उसे। आप बताओ, समझाओ, पर बताओ सामने वाले को तीन साल करो कम से कम, पांच साल करो कम से कम, एक महीने के लिए, दस दिन के लिए, बीस दिन के लिए दोगे तो समस्या हो जाएगी। और कोई ग्रह नीच का नवमांश में है तो लंबे प्रोजेक्ट पे उसको डाल दो कि भाई तेरा ये ग्रह बाय बर्थ कमजोर है, इसमें टाइम लगेगा, ये आपके खड्डा है, समझो ये खड्डे में पड़ा हुआ ये ग्रह, और चाहते हो मन नहीं मान रहा, या तो उस ग्रह को छोड़ दो, कोई बात नहीं, एक्सेप्ट इट. एक्सेप्टेंस भी बहुत बड़ी रेमेडीज है। या तो एक्सेप्टेंस, एक्सेप्ट करो कि हाँ ये नहीं है, एक व्यक्ति की विवाह नहीं हो रहा, नहीं हो रहा, उसको जीवन में स्त्री सुख नहीं है, नहीं है, देन एक्सेप्ट इट, एक्सेप्ट करो।
तो भी कोई जरूरत नहीं फिर हीरा पहनने की, इत्र लगाने की। पर कहते हो नहीं, मिलना तो सब चीज चाहिए, मिलना चाहिए तो फिर जाओ प्रोजेक्ट के ऊपर, लंबा चौक करना ही पड़ेगा। तो कई बार हम रेमेडीज के मामले में गलतियां खा जाते हैं, और रेमेडीज में कई बार प्रैक्टिकल प्रॉब्लम भी होती है, सामने वाला करके ही राजी नहीं। एक और समस्या है, माँ बाप जो दिखाते हैं बच्चे नहीं करेंगे, बच्चे नहीं करेंगे तो हम कर लें जी। तो भाई अगर बच्चे की हेल्थ खराब है, मैं ये कंसेप्ट क्लियर कर दूं, अगर बच्चे की हेल्थ खराब है तो पेरेंट्स कर सकता है, कोई भी रेमेडीज उसको दो बच्चे की हेल्थ के लिए, माँ बाप और किसी भी अवस्था में कर सकते हैं, चाहे माँ बाप बुजुर्ग है चाहे जवान, वो कर सकता है अपने बच्चे के लिए। पर अगर मैटर शादी का है, विवाह का है, तो बच्चा खुद करेगा तो ही लाभ होगा। बस वो तो ऊर्जा ही बढ़ा रहा है ना। आप समझो आपके उपाय करते क्या है, आपके उपाय सामने वाले व्यक्ति की ऊर्जा बढ़ाते। अब ऊर्जा तो मम्मी पापा की बढ़ रही है, वो दोबारा शादी करेंगे क्या? तो प्रार्थना है क्या, उन मंत्र क्या है उनके? वो मंत्र भी वही है जो शादी के जो मंत्र है ना, वो कह रहा है भगवान मुझे कोई जीवन साथी दे। प्रार्थना में छुपा हुआ है उस मंत्र में, भगवान मुझे कोई जीवन साथी दे, भगवान मुझे कोई कंपेनियन दे, कोई मुझको फ्रेंड दे। आप बताओ क्या कैसे करोगे, कैसे काम करोगे? वो कैसे कहेगी माँ की है ब्याह हो जाए, शादी हो जाए, वो किसकी हो जाए? और ये चीज क्लियर समझ लो, प्रार्थनाओं में अगर गड़बड़ी हो गई आपकी, काम वो वैसे ही करती है, है ना, पैसे वैसे ही करती। जैसे वो चुटकुला है ना, एक व्यक्ति रोज मंदिर में जाता और कहता है हे भगवान मेरी टिकट, मेरी जो है टिकट निकलवा दे, मुझे इनाम जितवा दे, मुझे इनाम मिल जाए, मुझे इनाम मिल जाए, मुझे लॉटरी निकलवा दे, मुझे लॉटरी निकलवा दे, मेरी लॉटरी निकल जाए। रोज कहता, तीन चार साल हो गए। एक दिन भगवान को गुस्सा आया, भगवान प्रकट ही हो गए हैं। भगवान बोले बेवकूफ कभी टिकट खरीद भी ले तू, हैं, मेरे सिर चिपा पड़ा है तू कि जो है मेरी लॉटरी निकलवाओ, लॉटरी निकलवाओ, लॉटरी तो तू लगाता नहीं और मेरे सिर चिप रहा है। तो प्रार्थनाएं भी लोगों को नहीं पता, प्रार्थना में जरा सी गलती हो गई तो मामला गड़बड़ हो जाता है। वो कहते हैं ना, एक संस्कृत में आता है भारे भक्षति, कि मेरी पत्नी को मार दो।
तो भार्या भक्षति में और रक्षति में बस थोड़ा सा ही अंतर है, वहीं चूकना नहीं। इसलिए अगर कोई चीज ना समझ में आए, जब तक क्लियर ना हो उससे पंगे मत लो, है ना। बोलना था भारे रक्षति, बोल दिया भारे भक्षति, और हमने उसका अर्थ नहीं समझा। ये जो मंत्र होते हैं ये बहुत बहुत पावरफुली काम करते हैं, पर जैसे पानी केवल 100 डिग्री पे जाके उबलता है, वो उनका भी एक डेकोरम है, एक अपना सिस्टम है मंत्र का, कि इतने लाख मंत्र जाप करने के बाद अपना असर दिखाएगा तो ही होता है। हमें बहुत सारे लोग बोलते हैं कि आचार्य जी मैं रोज गायत्री मंत्र करता हूँ, रोज हनुमान चालीसा करता हूँ, रोज शिव चालीसा करता हूँ, मैं ये वाला मंत्र भी करता हूँ, ये वाला मंत्र भी करता हूँ। अच्छा, कितनी बार करते हो? एक मंत्र बताओ कोई कितनी बार करते हो? 11 बार पढ़ लेता हूं मैं गायत्री मंत्र, 21 बार पढ़ लेता हूँ। भाई तू 108 बार भी पढ़ ले कुछ नहीं होगा, और 20 साल तक पढ़ ले कुछ नहीं होगा। उस मंत्र को समझो तो सही। कोई मंत्र आधे घंटे जप करने से फायदा देता है, कोई 1 घंटे जप करने से फायदा देता है, कोई 20 मिनट में भी फायदा देता है। और आप टाइम के अनुसार जब करेंगे तब आपको पता चलेगा। माला बता दो तो माला इतनी जल्दी मानते हैं कि आप पूछो मत भाई, ऐसे नहीं करना है। तो लोगों के मंत्रों के साथ, हम ज्योतिषियों के साथ सबसे बड़ा चैलेंज है रेमेडीज, कि आम आदमी को आप रेमेडीज बताओगे, अगर आप रतन बताते हो, कईयों की पॉकेट अलाउ नहीं करती, और कई बेचारे प्रयास करते तो नकली मिल जाता है। मंत्रों के साथ ये है कि उनको मंत्रों का ज्ञान नहीं है। दान के साथ ये है कि हमारे यहाँ पर अपनी कमाई का 10वां हिस्सा दान का कंसेप्ट भूल गए, उन्हें याद ही नहीं है। वो ये तो देख रहे हैं कि 3 लाख रुपए महीने कमा रहे हैं, अब उसे ये नहीं पता कि 10% 30,000 रुपये बनता है। 30,000 रुपये आपको पुण्य कार्यों में लगाने हैं महीने के, वो हम नहीं लगाते, हम उस पर काम ही नहीं करना चाहते। कई बार एक अमीर महिला ने मुझसे पूछा, मैंने कहा आप दूध का दान दिया करो, और दूध कहते जी कितना दूध चल जाएगा? मैंने कहा अपनी मर्जी से ले लो, कोई ऐसी बात नहीं, अपनी इच्छा हो, अपने सामर्थ्य के अनुसार मैंने बोल दिया। तो कहती है 250 ग्राम बहुत रहेगा जी। मैं कहा ज्यादा नहीं हो गया कुछ? मैं कहा ये तो बहुत ज्यादा हो रहा है। हाँ आप 100 ग्राम से शुरू करो। अरे भाई मैं कह रहा हूँ बार बार अपने सामर्थ्य के अनुसार करो, सामर्थ्य के अनुसार करो। आप सामर्थ्य को समझ ही नहीं पा रहे हो। सामर्थ्य का तात्पर्य क्या है?
सामर्थ्य के अनुसार। तो उनकी मानसिकता ये है। किसी को कह दो कि आपने इतने गरीब लोगों को खाना खिलाना है, ओहो ये तो बहुत महंगा हो जाएगा। कितना महंगा हो जाएगा? कमाई का दसवां छोड़ो, पांच परसेंट ही शुरू कर लो। और मैं कहता हूं दो परसेंट से ही शुरू कर लो, अपने फायदे के लिए ही कर लो। देने से आपकी एनर्जी सुधरती है। मैं आप लोगों को पढ़ाता हूं, मेरी एनर्जी सुधर जाती है। मैं इतनी कंसल्टेशन करता हूं, लोगों की इतनी समस्याएं सुनता हूं, सुन सुन के सुन सुन करके मेरी एनर्जी गड़बड़ा जाती है। फिर मैं पढ़ाना शुरू कर देता हूँ। पढ़ाने के बाद आ, मैं बहुत हैप्पी होता हूँ, मैं बहुत खुश होता हूँ, मेरी एनर्जी सुधर जाती है, क्योंकि दे दिया ना, जो था निकाल दिया। अब मुझे जो अनुभव हुआ मैंने आपको बोल दिया, एनर्जी सुधर गई मेरी। अपने पास ही रखे रखूं, नहीं नहीं नहीं, मैं नहीं बताऊंगा एक्सपीरियंस, मैं तो सिर्फ अच्छी अच्छी बातें करूंगा कि मैंने उसकी तकदीर बदल दी, उसकी किस्मत बदल दी, उसका ब्याह करा दिया, उसकी शादी करा दी, उसको मरने वाला था उसको ठीक कर दिया, ये कर दिया। जस्ट एक एडवर्टाइजमेंट करने से क्या फायदा? मैं स्टूडेंट्स के सामने बैठा हूँ, उन लोगों के बीच में बैठा हूँ जिन लोगों ने ज्योतिषी बनना है। वो बात अलग है, कुछ तो मान के बैठे हम बन चुके हैं, बट कुछ ने मेरे हिसाब से बनना है। अब बनना है तो उनको अगर हम असली बात नहीं बताएंगे तो फिर कैसे गुजारा चलेगा? इसका मतलब हम प्रॉपर चीज नहीं समझा रहे हैं, जिससे जब वो अपने प्रैक्टिकल उसमें आते हैं उनको बहुत कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। और कई लोग तो इस विद्या को छोड़ के भाग जाते हैं, क्योंकि उनको लगता है, उम्मीद तो थी कि साल में एक करोड़ रुपया कमाएंगे, पता चला यहाँ तो लाख रुपए भी छोड़ो, यहाँ तो लाख रुपए का नुकसान और हो रहा है महीने में, सारे तो एडवर्टाइजमेंट वाले ले गए, अब जो है पता चला ये तो मामला ही गड़बड़ हो गया, बंद कर दो, तो बंद करके भाग जाते बेचारे। रियल रीजन उनको नहीं पता हो। और जब वो रेमेडीज लिख तो लेते हैं कापियों में, कब देनी है, क्यों देनी है, कैसे देनी है, वो कोई नहीं बताता, उसका कोई कोर्स भी नहीं चलाता। देखो कमाल की बात, रेमेडीज तो बता देंगे यार, ये रुद्राक्ष पहन लो, ये रतन पहन लो, ये मंत्र जप कर लो, ये फलाना कर लो, पर कब कर लो, कैसे कर लो, किस अवस्था में कर लो, वो कोई कोर्स यूट्यूब पे भी अवेलेबल नहीं। वो तो मेरे पास भेजना है, मैं भी देखूं कैसे है। हम्म?
गुरु जी एक छोटा सा प्रश्न था।
ये इसलिए मैं संडे को मैं इस चीज में रखता हूं कि ये चीज रहे और एक दिन मैं ऐसा निकालूं कि मैं हृदय के साथ आप लोगों से बात कर सकूं और आपको ये चीजें बता सकूं। ठीक है। हाँ इंद्रजीत कौर जी,
बहुत बहुत धन्यवाद सर, बहुत बहुत धन्यवाद। मतलब इतना बढ़िया इनलाइटनमेंट रेयर। बहुत बहुत।
थैंक यू, thank you. हाँ इंद्रजीत जी, इंद्रजीत कौर।
Morning sir.
जी।
सर, आपका मैरिज मैरिज Astrology का एक सूत्र है जिसके बारे में मुझे कंफ्यूजन है। आपने बताया कि शुक्र से पहले राहु है,
हम्म।
शुक्र से पहले राहु है तो शादी होने में समस्या आती है।
जी।
और एक आपने बताया हुआ है कि अगर राहु है, राहु है ग्रह है जो 19 से लेकर 22 साल तक शादी करा देता है, जल्दी करवा देता है।
हम्म।
अगर राहु
ऐसा नहीं, ऐसा नहीं है, इसको समझ नहीं पाए आप। 19 से 22 साल की उम्र में अट्रैक्शन क्रिएट करवाता है। ऑलवेज रिमेंबर, शादी में और अट्रैक्शन में बहुत अंतर माना जाता है। अट्रैक्शन वन साइडेड भी हो सकता है और टू साइडेड भी हो सकता है, ये दोनों की पॉसिबिलिटी।
ठीक है।
राहु को समझने की कोशिश करें। राहु चाहता है कि इंसान इस संसार से मोहपाश में बंध जाए। फिर से बोल रहा हूं, राहु चाहता है कि आप इस संसार के मोहपाश में बंधे रहें। अब उस बांधने के लिए पुरुष के लिए स्त्री और स्त्री के लिए पुरुष, इससे बड़ा कोई मोह इस संसार में है ही नहीं। उसको क्रिएट करने का काम राहु करता है। इसलिए तो हम कहते हैं भी राहु की दशा शादी कराने में सबसे आगे हो, क्योंकि विवाह अपने आप में मोहपाश बंधन है ना। फिर पुरुष जो है अपनी पत्नी के लिए, बच्चों के लिए काम करना शुरू कर देगा। स्त्री जो है सारे जीवन में अपना जितनी मर्जी दुख तकलीफें उठा करके वो उस घर को चलाने के लिए स्ट्रगल करती रहती है। तो ये मोहपाश ही तो था। मोहपाश के लिए राहु क्या काम करता है कि सबसे बेस्ट जो चीज उसकी मन की होती है ना, वो उसके सामने रख देता है। अब यंग अवस्था जो 19 से 22 की है, इसमें इंसान का मन सबसे ज्यादा इसी तरफ मूव करता है। तो जब शुक्र से पहले राहु होगा तो वो शादी में बाधा है। शादी में बाधा मतलब वो शादी नहीं करने दे रहा, बट वो किसी मोहपाश में बांध देता है, किसी बंधन में बांध देता है या किसी प्रेम में फंसा देता है। कभी कभी तो ये आ, जो है गलत संबंधों की तरफ भी ले जाता है। तो उसका मतलब ये था। ज्योतिष में एक नियम है कि जो भी ग्रह आपके एक भाव पीछे, जो भी ग्रह आपके एक भाव पीछे है, जो भी ग्रह बैठा है एक भाव पीछे में, वो उस ग्रह पर असर जरूर करता है। इसको लाल किताब ने मुश्तरका दीवार बोला है।
जैसे शुक्र से एक भाव पीछे अगर राहु बैठा है तो राहु अपना कुछ प्रभाव, कुछ अंश उस शुक्र में डाल देगा। तो शुक्र में जब राहु का प्रभाव होगा तो उसका दिमाग चलेगा संबंध बनाने की तरफ, और राहु इस बात की परवाह नहीं करता ये संबंध नैतिक नियमों के अनुसार है कि नहीं। ऑलवेज रिमेंबर, राहु जाति पाति, धर्म, ऊंच नीच और नैतिकता, कानून, इसको किसी चीज को नहीं मानता। इसलिए कई बार वो ऐसी जगह संबंध करवा देता है जो ना नैतिकता के अनुरूप होते हैं और ना ही समाज के अनुरूप होते हैं और ना ही कानून के रूप अनुसार होते हैं। तो ये वो बात थी इंदर जी, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं कि शादी जल्दी करा देगा, शादी की तरह का रिलेशन को। कभी कभी क्या होता है कि वो लव मैरिज रिलेशनशिप में ना कुछ बातें ऐसी अंतरंग होती है कि मैं मर्यादाएं, मर्यादाओं का ख्याल रखने के लिए कुछ बातें मैं इशारों में समझाता हूँ, तो वो भी एक थोड़ा सा कभी कभी हो जाता है, ठीक है।
हाँ सर।
हाँ जगदीश मेहता जी, आप आईफोन जो हाथ कर रही हैं, आप थोड़ा नाम लिख देते तो मुझे मुझे नाम भूल जाता हूँ, तो मुझे ये समझ में नहीं आता।
प्रणाम गुरु जी।
आईफोन बोलना मुझे बड़ा वैसा लगता है।
हाँ रिच रिच रिचा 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 ना
हाँ ठीक है, ठीक है।
हाँ, प्रणाम गुरु जी।
ना मैं अभी भर
अब मैं ये बोलूं सैमसंग, गैलेक्सी, आईफोन है, नोकिया, तो कोई सुनने वाले कहेंगे ये क्या है, ये मंडी में मोबाइल खरीद रहा है क्या।
<laughs> सॉरी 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 प्रणाम सॉरी। मैं हाँ मैं मैं डाल दूंगी सॉरी।
अरे हाँ जगदीश जी,
अच्छा, हाँ, दो तीन छोटे छोटे क्वेश्चन है। ये जो अभी आप अ, जो ये सेशन लेते हैं, ये यूट्यूब लिंक में हमको अ, जो अपने ग्रुप में मिल जाए तो हम ये जो अ, अ, आगे चा- पढ़ सुन के ज़्यादा सीख सके। और दूसरा जो आपने बोला कि अ, सी- अ, जो नवमांश में नीच का ग्रह होता है उसका रेमेडी पहले से करना चाहिए। अगर सिक्स में सैटर्न नीच का हो जाता है और और उसका नीच भंग भी होता है तो कैसे आप अ, उसका उपाय कैसे सैटर्न का कैसे करते हैं?
जगदीश जी आपके हर प्रश्न का मैं जवाब देता हूँ। पहले तो ये क्या हम इसे यूट्यूब पे डालेंगे? ये हमारी डिजिटल टीम है, एक मार्केटिंग टीम है, वो डिसाइड करती है किसको डालना है। और ये जो संवाद है ना आपका और हमारा, इसको आम जनता बहुत लाइक नहीं करती, उसके व्यूज नहीं आते बिल्कुल भी।
हम्म।
तो ये क्या करते हैं, ये बहुत सारे वीडियोस संडे वाले नहीं डालते हैं।
बराबर, हमारे लिए कुछ ग्रुप में।
और अगर मैं इसके वीड-, इसके मैं वीडियो आप तक पहुंचाने की कोशिश करूं तो इतनी कंप्लेंट्स होंगी कि पेशेंस लेवल कम है लोगों में, और मेरा स्टाफ लग जाएगा और हर कोई कहेगा मुझे वीडियो नहीं। एक ने अगर गलती से डाल दिया ना कि मुझे वीडियो नहीं मिली तो पूरा ग्रुप लिखेगा कि मुझे नहीं मिली,
बराबर, होता है ऐसा, बराबर।
और एक के लिखने पर ही हमें समझ में आ जाता है कहीं गड़बड़ हो रही है। तो वो क्या होगा, अब इसमें सौ डेढ़ सौ लोग हैं और डेढ़ सौ दो सौ लोग हैं, अब इनको वीडियो पहुंचाना और फिर सब डांट मारते हैं, हमारा स्टाफ छोड़ के भाग जाएगा, बताओ मैं कहाँ से पकड़ता फिरूंगा। वो कहेंगे यहाँ तो गालियां बहुत पड़ती हैं भाई खाम खाई। और हर आदमी ऐसे ट्रीट करता है स्टाफ मेंबर्स को जैसे कि वो बेचारे कोई अंग्रेजों की सजा प्राप्त कर रहे हो मेरे यहाँ काम करके, है ना।
हम्म,
तो उनको ऐसा झटकारा जाता है। तो वो जबकि नहीं, वो बेचारे बड़े अच्छे से काम करते हैं।
नहीं नहीं, हमको तो लाभ मिलता है।
तो इसलिए हमने ये, उन्होंने कहा खबरदार गुरुजी पढ़ा तो फिर ही मिल लो बेशक, वो तो हम आपको नहीं रोक सकते, पर ये रिकॉर्डिंग देने का काम किया तो हम नौकरी छोड़ के भाग जाएंगे। बोले यहाँ तो बड़ा समस्या हो जाएगी। मैंने कहा ठीक है भाई मैं नहीं करूंगा। तो ये कुछ वीडियोस यूट्यूब पर जाते हैं गुरु शिष्य संवाद के नाम से, तो हम कोशिश करते हैं, पर जगदीश जी हर एक जाता है ये मुझे पता नहीं, हर एक की मैं कह नहीं सकता।
बराबर। नहीं, सब मिल जाता है लेकिन कभी बार रिपीट हो जाता है। और अ, ये ये जो सेस, डाउट सेशन का जो है।
रिपीट, रिपीट तो जगदीश जी गुस्से में आके कर देते होंगे कि एक आदमी बार बार मांग रहा तो सारे ले, ताकि मुझे अपने मेरे पीछे छोड़, बस वो उनकी मैं मनोदशा समझता हूँ।
बराबर।
मुझे तो वो कहते नहीं कुछ भी, पर जो मैं समझ पाता हूँ इनकी आपस में बातचीत होती है तो उससे मेरे को समझ में आता है कि भेज दे बस, ये आदमी पीछे पड़ गया तो पिछली भी भेज दे, अगली भी भेज दे, ताकि उसको कहीं से तो मिल जाए।
हम्म,
तो ऐसी बात नहीं है, तो इसलिए है।
बराबर।
दूसरा अब आपके क्वेश्चन का जवाब देता हूँ कि अगर नवमांश कुंडली में अगर ग्रह नीच का हो गया है और नीच का होने के बाद उसका नीच भंग हो गया है तो क्या करेंगे?
हम्म। हम्म।
पहली बात तो नीच भंग को समझ लो, नवमांश में जो होता है। नवमांशा केवल और केवल उन चीजों के बारे में बताता है जो आप इंटरनली बाय हार्ट फील करते हैं। इसीलिए तो ये विवाह का है, विवाह देखा जाता है, स्पिरिचुअलिटी देखी जाती है। स्पिरिचुअलिटी का जो अनुभव है आपका वो आप दिल से फील करते हो, रिलेशन का आपका अनुभव आप दिल से फील करते हो, संतान की चीज आप दिल से फील करते हो, ग्रह की ताकत आप दिल से फील करते हो।
बराबर।
समझेंगे नहीं बात? और नीच का ग्रह लिविंग चीजों में कोई फायदा नहीं करता, वो अपना नेगेटिव असर दिखाए बगैर नहीं मानता, चाहे नीच भंग भी हो जाए। नीच भंग उस ग्रह की थोड़ी ताकत में तो इजाफा कर देगा। मतलब मेटलिस्टिक मामले में जो आपका D1 chart में वो ग्रह नीच का जो नाइन में हुआ है, वहां उसको थोड़ा बलाबल तो दे देगा, मतलब वो मेटलिस्टिक चीजों में तो फायदा दे देगा, बट लिविंग चीजों में फायदा नहीं देगा। जैसे किसी का शुक्र नीच का हो गया नवमांश में और वहां वो नीच भंग भी हो गया,
बराबर।
नीच भंग भी हो गया बेशक, पर जैसे शुक्र नीच का हो सप्तम भाव में, मैं एग्जाम्पल ले रहा हूं, और उसका नीच भंग भी हो गया, पर वो नीच का शुक्र मैरिज लाइफ में डेंट मारेगा ही, बेशक उसका नीच भंग हो गया। अब मैरिज लाइफ में डेंट कैसे मारेगा? हो सकता है कि उसका जीवन साथी कहीं और एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर पैदा कर ले। अब नीच भंग का क्या मतलब हुआ? आप कहेंगे जी फिर नीच भंग का तो कोई फायदा ही नहीं हुआ। फायदा होगा,
लग्जरी, लग्जरी में
वो वो जीवन साथी पकड़ा जाएगा, समझो बात, उल्टे सीधे काम करता हुआ हंड्रेड वन परसेंट पकड़ा जाएगा। और पकड़ा जाने के बाद वो प्रॉमिस करेगा कि मैं दोबारा ऐसा काम नहीं करूंगा, और फिर वो दोबारा ऐसा काम नहीं करता। और वो काम करना तो उल्टा सीधा छोड़ देगा, किसी से संबंध बनाने छोड़ देगा एक बार पकड़े जाने पर, पर रिलेशन फिर भी उन दोनों के बीच में कोई बेटर नहीं होगा मरते दम तक।
डाउट आ गया।
डाउट तो आ गया, वो तो एक अलग डिफरेंट चीज है। मान लो डाउट भी क्लियर हो गया, चलो पुरुष ने मान लिया भाई महिला से गलती हो गई, या महिला ने मान लिया चलो मेरा पति ने से गड़बड़ हो गई, इसको माफ कर दो, माफ भी कर दिया, दोनों ने माफ कर लिया और दिल से भी माफ कर दिया, फिर भी वो नीच राशि का ग्रह दोनों के रिलेशनशिप के लिए कहीं ना कहीं दिक्कत डालता ही रहेगा। ये चीज ठीक है,
और ये जो आपने गंग गणपते नमः नमः निकालने की बात की, जो आप जो मंत्र, तो कैसे बोलने का गंग गणपते ओम गंग गंग गणपते ऐसे बोलने का कैसे?
अलग अलग है, बहुत ज्यादा इसके मंत्र होते हैं।
हम्म।
गणेश जी के ही मेरे ख्याल से 400-500 टाइप के मंत्र हैं।
इसलिए छोटा सा गं- गंग गणपते
नहीं, ये तो मैंने जस्ट एक एग्जाम्पल दिया था आपको।
नमः कैसे निकाल के बात कर रहे हैं यहाँ फिर?
हाँ हाँ, वो वो बहुत सारे अलग मंत्र होते हैं। जैसे तांत्रिक में हस्ती पिचासी लिखे स्वाहा, हस्ती पिचासी लिखे स्वाहा। अब ये जो है मुंह में कुछ खाते हुए जप करना होता है, पान खा करके जप करना होता है, ये तांत्रोक्त विधि है। तो बहुत सारे मंत्र होते हैं। तो नमय से तो मैंने एग्जाम्पल दिया था क्योंकि गणेश जी को आप वो करते हैं, इसीलिए और कुछ नहीं।
अच्छा, तो ये जो नवमांश में दस से तीस सेकंड का फर्क हो जाता है, अल- जो चार्ट बदल जाता है कभी कभी, तो कैसे उसको आइडेंटिफाई करें कि क्यों अ, जो रिजल्ट शायद अ, दिखता नहीं।
वो, वो आप डिविजनल चार्ट्स में पूछना, क्योंकि बहुत सारे अभी लोग बैठे हैं और टाइम हो गया है, उसमें लंबा समय लगेगा, लंबा समय लगेगा, ठीक है ना।
Thank you.
करते रहे साहब।
हाँ ऋचा जी
Thank you.
गुरु जी प्रणाम, प्रणाम, आपको बहुत बहुत प्रणाम।
प्रणाम।
गुरु जी मेरे को पूछना था कि अ, जब हम अ, लाल किताब पढ़ रहे हैं तो उसमें आपने कहा था कि अ, शुक्र अगर राहु, शुक्र की राशि में राहु सूर्य या चंद्रमा बैठ जाते हैं तो शुक्र खराब हो जाता है। तो वो मुझे ये सम
पहली बात तो राशि, राशि नहीं बोला होगा, लाल किताब हो तो मैंने राशि नहीं बोला होगा, भाव बोला,
अच्छा यही पूछना था, हाँ यही पूछना था मुझे कि बेसिकली हम उसमें, अच्छा हम उसमें सिर्फ,
नहीं राशि नहीं बोला। कभी कभी हम किसी और चीज का एग्जाम्पल दे रहे होते हैं, आप उसको क्लब मत करो उसमें ना, वो स्पष्ट है, राशियों का कंसेप्ट नहीं है, भाव का कंसेप्ट है।
हाँ हाँ, अच्छा तो मतलब शुक्र टू या सेवन यानी कि सेकंड में और सेवेंथ में बैठेगा तो खराब होगा।
ये नहीं, मेरी बात।
तो नहीं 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 नहीं, आपने कहा कि शुक्र अगर रा, अ, की राशि मतलब र- तो उसके घर में जैसे टू और सेवन में राहु सूर्य चंद्रमा बैठेंगे तो।
नहीं ये तो मैंने नहीं कहा। हाँ ये बोला है, शुक्र के भाव में, यानी दूसरा भाव और सातवें भाव में अगर राहु, सूर्य या चंद्रमा, ये तीन ग्रह हैं, अगर ये बैठ तो ये बैठेंगे तो शुक्र खराब हो गया, और इसको स्त्री श्राप कहा है।
हाँ जी। अच्छा तो शुक्र खराब हो। तो बेसिकली हम्म।
लाल किताब कहती है स्त्री श्राप हो गया। स्त्री श्राप का असर उसकी मैरिज लाइफ पर आता है और उसकी हैप्पीनेस पर आता है। हैं, स्त्री श्राप वाला व्यक्ति हो, पुरुष हो या स्त्री हो, जिसके स्त्री श्राप होता है, एक तो मैरिज में चैलेंज होते हैं, दूसरा उसको हैप्पीनेस की कमी बड़ी फील होती है।
हम्म,
ठीक है।
ठीक, ठीक है, thank you, thank you so much, प्रणाम।
आ, star light astrology,
Thank you.
नमस्कार सर।
नमस्कार। आपने तो नाम ही स्टार लाइट Astrology अपना रख लिया।
सर
नाम क्या आपका?
मेरा नाम अंजू है सर, और आज फर्स्ट टाइम मैं आपकी क्लास ज्वाइन कर रही हूँ।
हाँ, वेरी गुड, वेरी गुड। हाँ अंजू जी बताएं।
सर मेरी क्वेरी ये थी कि मैंने ना आपका यहाँ ऐप से मैंने एक कोर्स परचेज किया था, तो मुझे था कि वो आप पढ़ा रहे हैं उसमें, लेकिन वो केपी वाला कोर्स निकला, मुझे करना वैदिक का था।
जी। तो मेरी तो फोटो नहीं लगी होगी ना उस पे।
फोटो उस पे कोई भी नहीं थे सर।
हाँ तो ये समझो, वो कह, वो एक ऐड आती है ना कि दवा खरीदो तो ये हमारी सील और मोहर देख करके खरीदो, है ना।
कंफ्यूजन ये हुआ और मैंने ऑफिस में
देखिए हमारे Astro Pathshala में बहुत से टीचर्स हैं, कई के तो हमने नहीं डाले हैं, जो हमें ठीक लगते थे टीचर उन्हीं के हमारी ऐप में अवेलेबल हैं।
मैंने मैंने हाँ।
और हर टीचर का या तो फोटो होगा या नहीं।
हाँ हाँ।
अगर मेरा फोटो है मेरे उसके ऊपर तो वो मेरा है, अदरवाइज नहीं, वो किसी और का हो सकता है।
उस पे उस पे सर उस पे सर मैरिज का था सिर्फ ओनली ना, मतलब फोटो नहीं लगी हुई थी किसी की भी।
और टीचर का फिर नाम नहीं, नीचे नाम भी लिखा। हाँ समझ गया, मैं समझ गया।
और सर प्रॉब्लम अब ये आ रही है कि जैसे मेरे पास तो सिर्फ मैं एस्ट्रो सेज से ही देखती हूँ, तो केपी का है वो।
हम्म।
अब मुझे राहु केतु के वो हाउस नहीं समझ आते, मैं वहां से कैसे पिक करूँ?
अरे देखो अंजू जी, ये तो आपको पहले सोचना चाहिए था कि भाई आप केपी में घुस रहे हो तो वहां पे क्या होगा। है?
सर मैंने पूछा था आपके ऑफिस में ना, मैंने फोन किया था।
अगर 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 आप मस्जिद में जाएंगे तो पता चलेगा एक्सरसाइज तो वहां करनी पड़ेगी, है ना।
सर एक्चुअली मैं, मैंने आपके ऑफिस में फोन किया था, पूछा था उनसे, तो उन्होंने कहा था कि वैदिक का ही है, तभी मैंने परचेज किया।
हाँ नहीं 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 नहीं, वैदिक और केपी कैसे एक हो सकते हैं, तो आप खुद ही समझदार हैं और आप तो खुद ज्योतिष के क्षेत्र में हैं, तो ये तो हमें समझना ही चाहिए कि केपी और वैदिक एक जैसा कैसे हो सकता है।
तो सर अब इस प्रॉब्लम का थोड़ा सा बस मुझे ये बता दीजिए कि मैं राहु केतु के हाउसेस कैसे लूंगी, मेरी ये क्वेरी सोल्व करवा दीजिए बस।
केपी जब कृष्णा मूर्ति पर। चलो मैं नेहा वर्मा जी ने पढ़ाया था तो मैं स्टाफ को बोलूंगा, आप स्टाफ को लिख के भेजिएगा यही क्वेश्चन, तो वो उनसे बात करवा करके प- पता करेंगे ना।
हम्म। जी।
उस वैसे तो इनका सॉफ्टवेयर होता है केपी का अपना, ठीक है ना, उसके अंदर ट्रू वैल्यूज का पता चल जाता है।
जी।
ठीक है,
हाँ जी सर।
ठीक है।
Thank you.
हाँ राज जी बताइए।
हाँ, धन्यवाद गुरुजी एक सेशन लेने के लिए। मेरा एक बड़ा जनरल सा क्वेश्चन था, लाल किताब के बेसिस पे मैं पूछना चाह रहा था कि आजकल एंजाइटी की प्रॉब्लम काफी पूछते हैं लोग, तो उसमें कौन सा ग्रह देखना और किस तरह भाव से देखना ज्यादातर और कैसे उसकी रेमेडीज होनी है?
देखो एंग्जाइटी, पहली बात तो ये समझना चाहिए कि होती किसको है, एंग्जाइटी है क्या।
हम्म हम्म।
एंग्जाइटी बेसिकली जल्दबाजी और डर, इन दो चीजों का कॉम्बिनेशन। एक तो आप अंदर से डरपोक हैं और ऊपर से जल्दबाज हैं, यानी कि या तो पेशेंस नहीं है और अंदर से डरपोक भी है, तो उन लोगों को एंग्जाइटी हो ही जाएगी। प्लस इनके अलावा एक एंग्जाइटी होती है इमोशंस को लेकर के। अगर आप किसी भी व्यक्ति से बहुत ज्यादा इमोशनली टाई अप है और आपको एंग्जाइटी की प्रॉब्लम है नहीं, पर जिसके साथ आप बहुत ज्यादा इन्वॉल्व हैं उसको कुछ भी उसके बारे में नेगेटिव खबर सुनेंगे तो कुछ देर के लिए एंग्जाइटी हो जाएगी। वो नेचुरल है, वो सौ में से सौ लोगों को होती है।
अगर मुझे कोई कहते भाई तेरा बेटा है, तेरे बेटे का हमने देखा है कि यहाँ पे ये तबीयत खराब हो गई, तुम कॉलेज में आ जाओ भाग, तो मैं फटाफट सारा काम छोड़ के सारी पोस्टपोन करके मैं कहूँगा भागो, गाड़ी निकालो जल्दी, बाहर निकालो, मैं जल्दबाजी में तुरंत भागूंगा, है ना।
हाँ।
तो क्या होगा, एंग्जाइटी हो जाएगी। वो एंग्जाइटी नेचुरल है। एक बार मेरा बच्चा छोटा था तो उसको चोट लग गई, स्कूल वालों ने फोन करा कि इसको चोट लग गई। मुझे लगा कुछ ज्यादा लग गई जब मुझे मुझे फोन मार दिया तो, जबकि ज्यादा लगी नहीं थी। तो मैं इतनी तेजी से भागा और मेरे पास जो भी टीम के लोग थे आठ दस लोग सब भेज दिए मैंने, फटाफट भागो फटाफट। तो वो क्या था, उस समय मैं एंग्जाइटी में आ गया, है ना। और एंग्जाइटी में आने का मतलब क्या होता है कि मैं सामने वाले को कुछ भी बोल दूं। तो मैंने वहाँ प्रिंसिपल को डांट दिया, तो बच्चे को तो देखा नहीं, सीधा गया प्रिंसिपल रूम में और अड़का दिया।
हम्म,
तो वो मेरी गलती थी, खैर मैंने उसके बाद उनको सॉरी फील किया, मैं ऐसा करता नहीं हूँ कभी भी, बट दैट्स एन एक इंसिडेंट है, नेचुरल इंसिडेंट। तो ये नहीं, पर एक आदमी हर चीज में एंग्जाइटी ले लेता है, छोटी छोटी चीज में एंग्जाइटी ले लेता है, डेली रूटीन लाइफ में एंग्जाइटी ले लेता है। अच्छा, किसी बैंक में गया, उसने कहा मेरी स्टेटमेंट दे, तो उसने कहा कल आएगी, और वो कल भी नहीं आई, परसों आएगी, वो फिर वो हो गया एक्साइटेड। ये है एंग्जाइटी की प्रॉब्लम। चंद्रमा, मंगल और राहु, ये तीन ग्रह होते हैं जो एंग्जाइटी डेवलप करते हैं। अब ये अगर गलत जगह पे बैठे हैं, गलत कॉम्बिनेशंस में बैठे हैं, तो उस व्यक्ति को एंग्जाइटी होना स्वाभाविक है।
वर्ष फल में अगर आ जाए।
नहीं नहीं, इनको लगन कुंडली में
अच्छा। अच्छा, लगन में। अच्छा,
वर्ष फल की तो एंग्जाइटी थोड़ी दिखाएगी, वो तो फिर कोई इंसिडेंट दिखाएगी। मैंने कहा देखो, इंसिडेंट किसी के साथ भी होगा तो सौ में से सौ लोग एंग्जाइटी के पेशेंट्स हैं, उसको हम नहीं कंसीडर करते, वो एक स्पेसिफिक इंसिडेंट है,
हाँ। हम्म हम्म
स्पेसिफिक इंसिडेंट है। मेरे दादाजी से मेरा अटैचमेंट बहुत ज्यादा था जब मेरे दादाजी की डेथ हुई, और सोचिए मेरे दादाजी की जब जब डेथ हुई है, जब मेरी शादी भी हो चुकी थी, बच्चे हो गए थे, और जब उनकी डेथ हुई तो आ, मुझे ऐसा लगा मुझे चक्कर आ रहे हैं। जैसे ही मेरे घर से फोन आया कि तुम्हारे दादाजी अब नहीं रहे, हमारे फादर साहब का, और मैं रोने लग गया, और मुझे ऐसा लगा मुझे अब चक्कर आएंगे, जबकि मैं बहुत बोल्ड मानता हूँ अपने आप है। सारा दिन तो हम प्रॉब्लम ही सुनते रहते हैं, सारा दिन ही तो जीवन मृत्यु की बात करते रहते हैं, पर खुद घबरा गया। तो और मुझे लगा कि मैं अब गाड़ी नहीं चला पाऊँ, कि मैं गाड़ी बाहर भी नहीं निकाल सकता, मतलब ऐसी हालत हो रही थी। पर वो क्या था, फॉर शॉर्ट टर्म, पांच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट, उसके बाद बिल्कुल नॉर्मल, बिल्कुल ओके, फिर कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। तो ये नेचुरल है, ये हर एक के साथ। अगर कोई भी व्यक्ति किसी से जुड़ा हुआ है उसके साथ ऐसा होगा, इसमें क्या हो गया, नहीं जुड़ा हुआ है तो नहीं होगा।
मेरे दादी जी की भी डेथ हुई, मैं उनसे इतना ज्यादा अटैच नहीं था। मैंने कहा अच्छा डेथ हो गई आज, कोई बात नहीं, आते हैं भाई, आराम से खुद गए आराम से। तो इतना अटैचमेंट नहीं था तो नहीं इतना एंग्जाइटी हुआ। बट एंग्जाइटी उसको हम कंसीडर करते हैं जो डेली रूटीन लाइफ में एंग्जाइटी में आ जाए कि मेरा बेटा वहां पहुंचा कि नहीं पहुंचा, कॉलेज में पहुंचा कि नहीं पहुंचा, अरे अब क्या होगा, फटाफट फोन कर रहे हैं, तीन बार फोन कर रहे हैं, वो इरिटेट हो रहा है, है ना।
हम्म।
वो है एंग्जाइटी कि आप अननेसेसरी विदाउट एनी रीजन आप फंस रहे हो, तो आपको इलाज करने की जरूरत है। ठीक है, ठीक है। हाँ हर्षवर्धन जी
राम गुरु जी,
प्रणाम।
मेरे दो तीन क्वेश्चन है। एक, अगर
एक ही क्वेश्चन करो, एक ही क्वेश्चन करो कि बाकी नहीं तो टाइम हो गया।
अच्छा, एक एक ही करूँ, एक ही करूंगा। उसमें तीस, तीसरे भाव में मल्टीपल योग है, उनको कैसे लेंगे?
हम्म, मतलब मल्टी
उसमें चार ग्रह हैं, सूर्य, शुक्र, शनि और मरकरी। तो इसमें मल्टीपल, मल्टीपल योग बनते हैं सर।
इसका प- इस, इसका मतलब हाँ तो कोई बात नहीं, दो या दो से अधिक ग्रह जब भी किसी भाव में आ जाते हैं तो वो भाव पा, भाव पावरफुल हो जाता है। इसका मतलब है तीसरा भाव ज्यादा पावरफुल हो गया, और तीसरा भाव ही है जो हमें डिजायर की जो पैदा होता है डिजायर, वो तीसरे भाव से ही होता है। ये हमारे एफर्ट्स को बढ़ा देता है, ये हमारे भागदौड़ को बढ़ा देता है, हमारे जीवन की मशक्कत को बढ़ा देता है। तो तीसरे भाव में अगर एक लाइन में कहूं तो कोई अच्छी बात नहीं है इतने ज्यादा ग्रहों को इकट्ठा होना। इससे बेटर ये सारे ग्रह ग्यारहवें भाव में इकट्ठे हो जाते तो अच्छा होता। लाल किताब के अनुसार मैंने एक सूत्र बताया था, परसु परसा परसराम, तो तीसरे भाव से ही बताया था मैंने। अगर तीसरे भाव में ज्यादा ग्रह इकट्ठे हो जाएं और खास करके मैलेफिक इकट्ठे हो जाएं, जैसे मंगल है, राहु है, शनि है, ये इकट्ठे हो जाएं, तो व्यक्ति को जीवन में बहुत मेहनत हार्डवर्क करना पड़ता है। ठीक है,
इसको कैसे एड्रेस करेंगे सर?
ये एड्रेस ही तो कर दिया मैंने हर्षवर्धन जी, अब विश्लेषण थोड़ी होगा।
खाली मेहनत है या कुछ इसका इलाज भी है?
इलाज तो देखो वो देखना पड़ता है ना, इलाज के लिए हमेशा बारीक विश्लेषण बहुत जरूरी है ना, कि कौन सा ग्रह फंसा है, कौन सा नहीं फंसा है, उसकी बलाबल क्या है, बलाबल नहीं है।
क्योंकि।
वो एक अगर हम कुंडली दे विश्लेषण करें तो जिन लोगों ने भी मेरा कुंडली विश्लेषण क्लास में देखा है कभी भी, जानते एक घंटा एक कुंडली पे लग जाता है समझाने। हाँ रेनू पाटिल जी,
हाँ नमस्ते गुरुजी। ये मेरी कुंडली है जिसमें मैंने देखा कि थर्ड हाउस में आपने बोला गुरु बैठा है, तो लड़की की कुंडली में शादी में प्रॉब्लम होगा। बट बट उसका अगर जैसे चंद्र सेकंड में बैठा है और शुक्र भी थर्ड में बैठा है, मीन्स गुरु शुक्र थर्ड में बैठा है, तो चंद्र तो उसका जैसे किस्मत का ग्रह हो गया। तो वो आपने भी और भी बोला था वन टू फाइव में सूर्य चंद्र देखना पड़ता है, तो वो तो कोई मैलेफिक नहीं है। हाँ, एक लेकिन गुरु खराब हो गया क्योंकि फिफ्थ में गुरु बुध बैठा है।
नहीं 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 नहीं, छोड़ो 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 रेनू जी, इतना लंबा नहीं, मुझे तो ये बताओ प्रश्न क्या है, फिर मैं खुद ही पूछ लूंगा।
प्रश्न ये है कि इसमें गुरु, गुरु हाँ गुरु भी खराब हो गया है और शुक्र भी खराब हो गया क्या अगर दोनों साथ में थर्ड हाउस में बैठा तो? क्योंकि बुध बैठा है पांच में।
ज्यो, ज्योतिष में एक लाइन में किसी का भी जवाब नहीं। पहली चीज, दोनों के दोनों शुभ ग्रह हैं, थर्ड हाउस में बैठे।
ओके।
ये भाग,
अच्छा, तो वो शादी में, लेकिन शादी नहीं हो रही होगी तो।
सुनिए तो सही, सुनिए तो सही मेरी बात आप जो है ना, थर्ड हाउस में दोनों ग्रह बैठे हैं, दोनों शुभ ग्रह बैठे हैं।
हाँ हाँ
शुभ ग्रह नवम भाव को देख रहे हैं, भाग्य के लिए, किस्मत के लिए अच्छा है।
हम्म हम्म
बट आपको ये भी देखना पड़ेगा कि गुरु के साथ जब हम शादी के रेफरेंस में देखते हैं तो ये देखते हैं कि गुरु का बलाबल बढ़ा के नहीं बढ़ा।
हम्म हम्म, बराबर।
गुरु को मदद पहुंचाने वाले ग्रह उससे पांचवें या नौवें तो नहीं बैठे, यानी गुरु से जब हम गिनेंगे पांच नंबर नौ नंबर, वो तो नहीं बैठा कोई ऐसा ग्रह। अब देखिए शुक्र बैठा है उसके साथ, शुक्र गुरु के कार्य को पूरा नहीं करने देता, और गुरु वैसे भी थर्ड हाउस में अच्छा नहीं हो, क्योंकि वहां वो बुध के घर में चला गया।
हम्म। हाँ।
बुध भी वहां पर अपने आप में प्रॉब्लम है। अब बुध प्रॉब्लम है और शुक्र प्रॉब्लम है। अब बुध क्या प्रॉब्लम देगा?
हाँ।
दिमाग। क्या मतलब?
हम्म।
यानी व्यक्ति का दिमाग स्वीकार ही नहीं कर पा रहा है जो उसके सामने ऑप्शन आ रहा है,
हाँ सही बात है, सही।
पहली चीज। दूसरी चीज, शुक्र साथ बैठा है, शुक्र उसको क्या ज्ञान दे रहा है? गुरु
हम्म
गुरु को खराब नहीं करता, बल्कि गुरु को अपना ज्ञान दे देता है शुक्र। शुक्र कहता है लड़का ऐसा होना चाहिए बिल्कुल हीरो की तरह, सुंदर, कहने ब्यूटीफुल।
हम्म हम्म, अच्छा बराबर।
अब लड़की होगी तो वो चाहेगी लड़का अच्छा हो, लड़का होगा ये तो लड़की बहुत सुंदर चाहिए उसको, बहुत ब्यूटीफुल चाहिए, बहुत चार्मिंग चाहिए कि चार लोग कहें अरे वाह तुम्हारी वाइफ तो बहुत सुंदर है। या लड़की होगी तो कहेगी अच्छा तुम्हारा तो हस्बैंड बहुत सुंदर है, बहुत क्यूट है। अब वो चीज का कंबो मिल नहीं रहा उसको, तो लेट पे लेट हो रहा है, डिसीजन नहीं ले पा रहा।
हाँ।
Only this
okay. Expectation ज्यादा होते हैं उनको।
expectation about the beauty.
हाँ, मैरिज।
आप मैरिज में ब्यूटी को लेकर के एक्सपेक्टेशन बढ़ जाता है, व्यवहार को लेकर। शुक्र बड़ा सोफिस्टिकेटेड है कि आपने मुझे तू क्यों बोल दिया, वो इस बात पे भी नाराज हो सकता है,
हम्म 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 हम्म
है ना। तो जो शुक्र प्रधान व्यक्ति होते हैं उनको बड़ा कहते हैं हैंडल विद केयर वाला चक्कर होता है उनके साथ। अगर जरा से भी आपने तू तड़ाक बात कर दी तो मामला बिगड़ जाएगा, एक मिनट लगेगा। देखिए फाइव स्टार होटल को शुक्र से क्यों रिलेट करते हैं? क्योंकि वहां हम हंड्रेड परसेंट एक्सपेक्ट ये करते हैं कि वहां हमारे साथ दुर्व्यवहार नहीं हो।
हम्म, सही बात है।
ढाबे पे हम ये एक्सपेक्टेशन नहीं करते, हम कहते हैं नहीं है, नहीं है, उसने तुरंत बोला नहीं है।
हाँ हाँ।
अरे यार मिल सकता है भाई, देख रहा है टाइम, देख रहा है घड़ी, देख रहा है, इस टाइम पे तेरे को दही मिलेगा, तेरे को अकल नहीं है, तेरे को समझ नहीं है, वो वेटर चार बात सुना के चला जाएगा।
हम्म हम्म हम्म
बट फाइव स्टार होटल में ये बात नहीं बोली जाएगी, वो शुक्र इसीलिए है, ठीक है।
हम्म हम्म, हम्म, ओके।
तो शुक्र को, शुक्र के कुछ नखरे ज्यादा होते हैं, इसलिए जब गुरु शुक्र साथ में आ जाता है तो उसको हम मैरिज के लिए अच्छा नहीं मानते।
हम्म हम्म। ओके। हम्म हम्म। हाँ, तो डिले हो जाता भी है।
थैंक यू, बहुत सारे लोग चले गए, चले।
Thank you sir, thank you.
Thank you, आप सभी लोगों का धन्यवाद।
Thank you. Thank you.
नेक्स्ट वीक मिलते हैं, प्रणाम।
प्रणाम गुरु। प्रणाम।
प्रणाम गुरु।